हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे के दाग धब्बों को दूर करके चेहरे को ग्लोइंग बनाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपकी त्वचा के दाग धब्बे पूरी तरह से दूर हो जाएँगे और आपकी त्वचा बहुत ज्यादा ग्लो करेगी। साथ ही इससे आपकी त्वचा के रंग में काफी निखार आएगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर ले, जिससे मेरे सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके चेहरे पर बहुत सारे दाग धब्बे हो जाते हैं, पिंपल्स के, एक्ने के, लेकिन इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे दूर होंगे, साथ ही आपकी त्वचा सॉफ्ट होगी। अगर आपकी त्वचा बहुत ज्यादा ड्राई है तो यह नुस्खा आपकी त्वचा को सॉफ्ट स्मूथ बनाएगा, ग्लोइंग बनाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा ऑरेंज। आपको ऑरेंज लेना है, इसका जूस लेना है आपको। ऑरेंज विटामिन सी से भरपूर होता है जो हमारी त्वचा को निखारता है, साथ ही यह दाग धब्बों को मिटाने में काफी मदद करता है। ऑरेंज जूस के इस्तेमाल से आपकी त्वचा में निखार आता है और इससे आपकी त्वचा टाइट होगी। आपको ऑरेंज जूस लेना है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है टमाटर का रस। टमाटर भी विटामिन सी से भरपूर होता है, यह हमारी त्वचा को नेचुरली ब्लीच करता है। इसके अलावा टमाटर के रस के इस्तेमाल से त्वचा के दाग धब्बे बहुत ही जल्दी दूर होने लगते हैं। साथ ही यह आपकी त्वचा को ग्लोइंग भी बनाता है और गोरा भी बनाता है। एक चम्मच आपको इसमें टमाटर का रस मिक्स कर लेना है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद। शहद त्वचा को मॉइस्चराइज करता है, खास करके सर्दियों में। यह आपकी त्वचा को ग्लोइंग बनाता है और आपकी त्वचा को सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है। आधा चम्मच इसमें आपको शहद मिक्स करना है। इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब आपको इसे अपनी त्वचा पर लगाना है। आपको एक कॉटन बॉल लेना है और इसमें आपको डिप कर लेना है। फिर आप इसे अपनी त्वचा पर अच्छे से लगाएँ।
इसे लगाने के बाद आप 20 मिनट के लिए लगा के छोड़ दें, फिर नॉर्मल पानी से आप अपने चेहरे को धो लें। इससे आपकी त्वचा के दाग धब्बे दूर हो जाएंगे, आपकी त्वचा काफी ग्लोइंग होगी, साथ ही आपकी त्वचा में बहुत ज्यादा निखार आएगा। इसे हफ्ते में तीन से चार बार इस्तेमाल करें। आप चाहे तो इसे रात में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दिन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसे रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं। यह बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।